जो ओट तुदा वेस्ट बेंड है इनको यहां से फर्स्ट इस्टेंजा सेकेंड और थार्ड तक हमने देख लिया था फॉर्थ को भी आदा देखा था और आधा कबर नहीं किया था जो इधर दीएा है निव वर्ड लाइऀ में जिए जरूर देख लिए इन से काफि है अचा कि यहां पर जो वर्ड इसमें देख सकते हं और इसमें भी दिया ऑगे यह वाले दिये थोड़े वह देख लिजे फिर आज इस पोएम को हम ओबर ही कर दें कि इस्टेंजा थर्ड थर्ड वाला इस्टेंजा तो हमने देख लिया था फॉर्थ की बात कर लेते हैं एम और डिवल और नॉट कि सांड पहुंच रही है हमारी एक बार रिमांड करा दीजिए कि अगर सांड पहुंच रही तो पहुंच रही अधर्वाइस दुबारा कर रहे हैं कि आप हमें सुन रहे हैं कि अजी सर्ड आवाज अच्छी आ रहे हैं सर्ड चलिए पिछले स्टेंजा में हमने देखा था अभी तक जो फस्टेंजा था उसमें हमने डेड लीप्स को देख लिया था सेकेंड इस्टेंजा में हमने उसको जो क्लाउड है यहनि इसकाई के बारे में बात की थी थार्ड इस्टेंजा में जो हमारा प्वास है वह बात कर रहा था कि की बात कर रहा था में अपने से कंपेर कर रहा फिर ये पने को क्सटेंट किस पर बैस्ट है खरते को तो तो तुप सब्छागों के बिस्चेज़ में करी सब्सक्राइब वेव पेंट बेनिस दपावर एंड अब उसन मैंने आपको बताया था कि इसके बारे में इफ आई डेड लीप यदि मैं क्या खुद सूखी पत्ती होता डेड लीप यदि मैं डेड लीप सोता और सब क्लाउड होता या फिर बेप सोता तो मैं आपके पावर के नीचे रहता और उनको मैं आपके सकती को शेयर करता यह चीज यहां तक बता रही है कि देखिए यहां से एद मैं डेड लीप सोता तो आपके साथ उड़ता प्लाउड होता तो भी आपके साथ उड़ता यदि बेप सोतो यदि मैं बेव होता किसकी समुद्र की तो क्या है कि आपके पावर से नीचे रहता और उनको शेयर करता यह बात कह रहा था तो आपकी पावर से नीचे रहता और शेयर करता जो तुम्हारी सकती संबेग है उसको मैं दूसरों को भी ग्याद करता कि इंपल्स आफ दिस इस्टों और आप से थोड़ा सा मैं फ्री रहता क्योंकि मैं भी आपके इतना बिज रहता दैन दाव उसके बाद क्या अनकंट्रोल और मैं भी क्या होता कि पावर्फुल वन जाता मैं भी अनकंट्रोल होता कब इफ इवेन आई वर आइस इन माई बॉय होट एंड यदि मैं अब यहां यहां से समझने की कोशिश करिए वो कह रहा है कि मैं कि अनकंट्रोल होता कब बन मिनट कि अ कि मैं करके भी तो देख लेना चाहिए है अलो आवाज आ रही भी यह क्या आवाज पहुंद रही है इतना सब कुछ होता डेड लीप फोता तो आपके साथ उड़ता और अगर वेव सोती तो आपकी पावर से रहता और आपकी पावर को मैं शेयर करता कुस्टे बात कहता है इक अपुल्स अपने बच्पन के दिनों में मतलब है कि मैं उन में होता अपने बच्पन की बात करता हूं कि अगर बच्पन में होता तब मैं भी अगर मेरे पास इतनी पावर होती तो मैं भी अनकंट्रोल लेवल होता मैं हर जगए आने जाने का सक्षम होता ही कुड़ भी मैं भी ऐसा कर सकता था यह बात कर रहा है अब यहां से देखिए कर देखिए कर देखिए से बन्हें तो प्के देखिए यहां तक्षप बात कर देखिए आने देखिए इसका आर्था आप समझे लिजेए ठीक आप कह रहा है आई कामरेड मैं आपके साथ होता मैं आपका साथ देता ठीक याद मैं बच्पन के दिनों में होता तब क्या करता कि आपका आपके साथ देता ठीक तुमारे साथ ही बन पाता और तुमारी वांडरिंग में और हैवन में जो तुमारी हवाया चल नहीं है उनका साथ दे पाता कहने मतलब है कि मैं heaven में भी जाता हर जगे आपका साथ दे पाता और तुमारी speed के आगे निकल जाता और कहता out sky speed जो आपकी speed है किसकी उसकी चलने की speed की बात कर रहा है उसके चलने की स्पीड की बात कर रहा और आपकी स्पीड से भी मैं आगे निकल जाता जो ऐसे द्रस से बहुत कम देखने दो मिलते हैं यह मैं वाय हुड में होता है नहीं कहने मतलब राइटर का यह बात कर रहा है कि मैं आपके साथ देता किसमें यह में बच्पन में होता मेरे पास इतनी पावर होती तो मैं आपके साथ होता घूमने में कहां ओवर दा हैवें पूरे हैवें का मतलब यह आप पूरे वर्ड की बात उसमें कहा रख की होगी आइस दैन इस आउट ट्रिप एंड इसकाई स्पीड और उसी स्पीड से भागता आइट स्ट्रीम जो क्या होती देखने को बहुत कम मिलती एफ यदि मैं क्या होता बच्पन में होता तो यदि हम कहने मतलब है कि यहां पर मुझे यदि उसको पहले से इस बात का नॉलेज ह करता है यह बात कर रहा है इसके बात आइस दर्स यहां चे आइस दर्स बिज दीज आप पर इन माइस को नेट आफ लेफ मी आइस आवे लीफ और अ प्लावड आई फॉल अपान दा थ्रोन आफ लाइफ त्रोन आफ लाइफ आई ब्लीट अब कर रहा है कि दस मैं इस प्रकार यह समझे अब कर रहा है कि मैं इस प्रकार आप से प्रेयर नहीं करता मुझे आप से प्राशना की जरूरत नहीं थी क्यों कि यातना नहीं कर रहा होता क्योंकि मैं तुम्हारे साथ जो अब कर रहा हूं तुम्हारे साथ जो अब प्रात्ना कर रहा हूं वो इसकी प्रात्ना करने की आवस्चेक्ता नहीं है और वो भी नहीं करता है यदि मैं बच्वन में होता कि मुझे इसकी आवश्चता नहीं थी ओ लेफ्ट मी अवेब मुझे उठा लो मतलब आए कि वो नहीं करता और लेफ्ट मी बेब मुझे उस बेब की तरह उठा लो जो बायू से कर रहा है नहीं बेंड से कर रहा है कि मुझे बेव की तरह है पत्तियों की तरह है और ट्लाउट की तरह है मुझे उठा लो ठीक और मुझे क्या गट आई फाल अपान दा फ्रोन आफ लाइब और और ट्राइक मुझे उठा लो कि आई फाल मैं घीरा हुआ एप फ्रोन आफ लाइफ का मतलब यहां पर है कि मैं घीरा हुआ हूँ कि से परेसानी होगा है आई ब्लीट का में ब्लाड होता है लेकिन यह ब्लीट का यहां पर प्रॉब्लम्स या सड्नेस है या उसके जो विचार सा है वो ओल्ड हो गए या डेड हो गए इस बात को लेकर वह चाहरा है इसका आगे भी समझने मिलेगा उसके जो I fall upon the throne of life क्योंकि वो परिशानियों से गिर चुका या उसका जो टाइम है वो निकल चुका है तो उस बात को वो कह रहा है ठीक है चलिए अगया देखिए इनकी क्या प्रोब्लम है वाई कुछ शॉल्प कर सकता है सतीश जी सतीश चंद्र जी मैडम कॉल कर रहीं देखो इनकी क्या प्रोब्लम से कुछ शॉल्प कर सकते हो तो कर देखे तो मेरे तो कंट्रोल में कुछ है यह नहीं सर आपके कंट्रोल में हैं इसका वो और गुरूप में तो कोई मैसेज नहीं आ रहा सर गुरूप में यह राजस कुमारी ने मैसेज डाला सर क्लास स्टार्ट हो गई कि अच्छा में कॉल करके बताओं तो नहीं ऐसे बता दीजिए स्टार्ट हो रही है क्योंकि हम अगर फोन कनेक्ट हो रहेंगे तो पूरा-पूरा डिसकनेक्ट हो जाता है तो के सब्सक्राइब कर दो कि अच्छा है कि वह उनको उठा लेतां वेप की तरह तो खीपत्यों की तरह और उटाउट की तरह आईफ अपन इस रोन इस लाइफ और क्या करताए मुझे जो प्राप्लम से गेरह हैं ब्लीड है उनके साथ क्या करता मुझे उनसे चुटकारा मिल जाता ये बात यहां पर करना जालता है I heavy weight of hours has chand and worked 1 minute in line का मतलब कह रहा है कि I heavy weight of hours is chand and want to like this timeless and swift and power अब यहां पर यह बात कहना चाहता है I heavy weight of hours मैंने जो है एक बहुत लंबे समय लॉंग टाइम से गीरा हुआ हूँ कहने मतलब है कि मैंने बहुत से समय अपना best कर दिया यहां पर है heavy weight of hours का मतलब मैं कई मतलब बहुत लॉंग टाइम से बंधा हुआ है और भी तुमारे जैसा था मैं भी तुमारे जैसा था लेकिन क्या है कि मैं बहुत आपने परिस्तितियों से बंधा हुआ हुँ यह बात कहना जानता है एंड वन टु लाइक दिस मैं आपके ही जैसा था impulse sweet था टैमलेस था और प्राउड ही था यहनि जो आज कर जो आप में जितना proud है swift है ठीक टैमलेस है तो मैं भी था लेकिन मैं क्या है कि मैंने बहुत साथ समय जो टैम है वो क्या कर दिया है उन सबसे में बंधा हुआ हुँ अधर वाइस मैं तुम से ज्यादा powerful होता ही वाद कर रहा है इसका समझ गये चलते हैं फोर्थ इस्टेंजा पर फिप्त वाले पर फिप्त और लास्ट इस्टेंजा की बात कर लेते हैं अभी तक जो है वो अपने से कंप्यार कर रहा था कि यह मैं ऐसा होता तो यह कर सकता था वो कर सकता था अब यहां पर इस यहां से देख लें अहले तीन लाइन का मतलब फिर आगे बताएं अब यहां पर देखिए यहां पर वो कहना चाहता है कि मुझे क्या गरों मेक मी मुझे बना लू क्या दे लेयर मुझे लेयर बना लो मैं लेयर का मतलब यहां पर क्या है लेयर में सोती एक बाद यांतर होता है और जो जिससे जो आवाज है बहुत ही शुरीली निकलती है ठीक एक परकार का बाध्यांतरी ही होता है डे इवेन ओकर और वो कैसे और है ये टुम चलते हो तो फोरेस्त जो तुम्हारा साथ रहता है दर देनले में जो तुमारी साउंड साउंड निकलती है भी साउंड नाgrass कर रहा है ठीक कि वो मुझे बना लो ठीक है जब वो हवा जो है जंगल से गुजरती है तो उसमें संसनाहट की आवाज जो होती है वो एक क्या गया है को उसको सुर्विली है और वो मुझे बना लो अब मुझे उसी मतलब बाद यंत्र को बना लो जैसे अपने फारेस्ट को अपना बना लिया है कहने मतलब जो आप निकलते हैं तो वहां से जो साउंड निकलते हैं सुट वाली उसकी बात कर रहा है अब यहां पर कंपेर किसको कर रहा है माई लीव आर फॉलिंग लाइक इट्स आउन को एट जो है किसके बारे में बात कर रहा है यहां पर बताय कोई सब्सक्राइब कर रहा है यहां पर वो कह रहा है कि जैसे आपने फारेस्ट को अपनी बाद्यांद्र बना लिया आपने सूट साउंड से लेकर वो प्रॉलिंग लेकर रहा है मत्र मुग्द किया है वैसे ही आप मेरी जो लीव से आर फॉलिंग इफ माई लीव सार फॉलिंग लाइक इट्स ओन का यहां पर है डेड थार्ट से लिया रहा है उसके जो मरत विचार है वो उसके बदल रहा है यह बात यहां पर कह रहा है ठीक है यहां पर उसके डेड विचार की बात कर रहा है कि वो कह रहा है कि जो हमारे विचार है वो क्या है तो डेड हो चुके हैं यहां पर लीव फालिंग्स फालिंग्स लाइक इट्स आंका मतलब यहां पर उसके डेड विचार से हैं और वेल्ट आफ दिस माईटी हर्मोनी जो क्या होते थे तुमारे जो मदूर्द थी आवाज उससे तो उसके जो डेड लीव उनको उन विचारों को फुना जीवित कर दो तो यहां पर यह बाद पो रिकोस्ट करना चाहता है कि हमारे जो डेड विचार रहे हैं वो भी गिर रहे हैं जैसे आपने डेड पत्तियों को ले जाकर उनको सुरच्छित किया और उनको एक नया जाजेंगे इसमें विल टेट फ्राम बोट दा डीव अटमनल टून्स सुट्ट थॉर्ट इंस चैटनेस वी दाव स्पीट फैस माई स्पीट वी दाव में इंप्रेटर्स वन यहां पर यह बात कहना चाहता है कि जो अब क्या करते हैं कि मेरे जो है दोनों क्या करते हैं विल टेट फ्रॉम बोर्ट दाडीव मेरे दोनों जो पार्ट थैं कौनसा एक आटउम टोन है सुट शुट थॉर्ट है एंड शेड नस है अब उसको कहई रा है कि एक तो अपेर कर रहा यहां से देखिए जो उसकी टोन है और जैसे और फिर थाट है उसके थाट कैसे है जो उसके बिचार है उसकी बात करता है कि जो मदूर है और जो उसके पावर का सोर है वो बहुत ही मदूर और दुखी है करने मजलब है यहां पर आटम की बात कर रहा है और अपने सब्सक्राइब अब यहां पर यह बात कर रहा है कि एक तुम एक पावर जैस्प्रीट बन जाओ और तुम भी मेरी तरह यहां इंप्रोटेस में बिना सोचे बिचारे होता है ठीक और और इनको तुम भी मेरी मेरी तरह बन जाओ जो हमारे बिचार है सैडनेस के जो हमने को दिया है उनको क्या करो तुम तुम भी बिल्कुल मेरी मेरी तरह ही बन जाओ तुम बारे मेरे बिचार हैं इनके बारे में कैवल यहां पर इन दो से तो यह दो बर्ड कर दो यह है अगर आप दे सकें तो जो हम करना किन को कोई केंडिरेट है राज इस नाम से वह एप्रूवल पेंडिंग है उसको इस्क्री शॉट दे रहे हैं कि अब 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 अरे बात में ज़रेंगे छोड़ों कि वह कुछ कर रहा है उससे पहले भी तो देख सकते थे हमार क्या हुआ हो सकता है कि उनका डिलीट हो गया हो अब वो कह रहे हैं अब उनको अगर हम करेंगे तो हमें फिर से सब बैक होना पड़ेगा कि अब यहां पर कह रहा है कि जो उसके माई डेड डेड अब यहां पर देखें जो उसने ऊपर कहा था वही बात इसको रिपीट कर रहा है कि ड्राइ माई डेड थाट्स मेरे उन म्रत बिचारों को ले जाओ ओवर दा यूनिवर्स लाइक विदर लिप्स अग्विकें और निवर्थ एंड वाइड वाइदा इन कंटेंड ओफ लस्वाशग आब हो कह रहा है कि जो हमारे विशारों को लिजाओ मेरे मरत विचारों को लिजाओ और उनको तुम मेरे पूरे यूनिवर्स में फैलाओ जैससे अ typ अब यहां पर कह रहा है कि डियर दिप फौट मेरे मेरे मिजार है उनको over the universe पूरी संसार में ले जाओ like within और फैला दो ऐसे जैसे like within leaves are quick and new worth जैसे आपने पेड़ों की जो पत्तियां सडी पत्तियों को ले जाकर उनको एक new worth दिया उने एक preserver and destroy and preserver वाली बात यहां पर दिखिए कई है जो हमारे dead विचारों को ले जाओ और उनको नया करो जैसे आपने शूखी पत्तियों को ले जाकर उनको एक नया जीवन प्रदान किया ठिक and why in question of worth ठ्क उन पत्तियों को ले जाकर तुमने उनको एक नया जन्म दिया इसलिए तुम मेरे dead विचारों को ले जाओ और और जीवन प्रदान को यह बात कहना चाहता है इसका और फैला दो as form the health as the speech is my words among mankind और क्या करो हमारे उन विचारों को बहां तक पहुंचाओ जो मैं लिखता हूँ मेरे स्टब्द उनको संपूर मानब जाती में फैला दो तिक of the mankind अब यह पर यह वाद कहना चाहता है कि जो भी उसके जो उसकी विचार है डाट विचार है जो उसके मरत विचार हो गये उनको क्या करो अब जैसे तुमने सुखी पत्तियों को ले गये थे तिक आप उनको तुमने नया जन्म दिया है वैसे ही आप मेरे जो डेट विचार हैं उनको हर जेगा फैला दू जो मेरे लिखी हुई पोएम्स हैं जो मेरे लिखे हुए शब्द हैं उनको क्या है कि लोगों तक पहुंचाओ तिक वी थॉट माइस लिप अप क्या गरो जो उन विचारों जो मेरे डेट विचार हैं उनको ले जाकर मनवजाज में फैलाओ और क्या गरो वी थॉट माइस लिप तो अन्वोकंद आर्ट इस धर्ती पर जो सोई हुई धर्ती है उस पर क्या गरो कि आप ले जाओ इसके दौरा मेरे लिप्स में जाओ तो अन वोकेन आठ जो एस धर्ती पे अनवोकेन है जो अनवोकेन धर्तक मेरी शब्द को ले जाओ किसके मेरे ओठों से चुड़ा कर ले जाओ यह बात है मतलब यहां पर पैड़ यह बात कह रहा है कि जैन से तुन्हें विचार दूफ्रे के लिए हैं मेरे शब्द उन्फक ले जाओ किसके माद्यम से यह मेरे लिप्ट से निकले हुए सब्द है उनको चुराओ और सीधे उनको ले जाओ और उनको अन्वोकेन अर्थ में ले जाओ यह बात कहाना सामता है ट्रमपेट आफ प्रोफेशी ओविंड्स और एक भविस्तमाणी के रूप में इनको सिद्ध प्रकट करो क्या है कि इनको एक भविस्तमाणी के लिए भविस्तमाणी के लिए बन जाएंगे और फिर कहता है और एक बिगुल बनाओ बिगुल का मतलब है कि उन जन जन तक यह बात पहुंचानी है तो यह बात करा रहा है और एक प्रोफेसिस बनाओ आप यहां पर यहां पर इस चीज को जहां रगना है इफ विंटर एस्प्रिंग आया है और तो ऐस्प्रिंग भी आयेगी उसके पीछे ही इस्प्रिंग में आती तो यह कुशन पूच रहा है तो यहां इसका एंसर है कि यहां बिल्कुल नहीं अगर यह तो प्रकति का नियम है वो तो चक्र एकदम चलता रहता है ठीक है आई होप आपको जे पोएम समझ में आई होगी और किलियर भी हो गई होगी और जो चीज रह गई है यहां पर कोई ऐसा पॉइंट है जो समझ में नहीं आया हो इस पोएम में ते कि पोएम जी काफी टाफ है समझने में थोड़ा दिक्कत तो है फिर भी अगर कोई अगर पॉइंट से आपको रह गया हो जहां से आपको लग रहा हो कि नहीं जी हमारे समझ में नहीं आया हो तो उसका रिप कि बहुत अच्छा समझने आया है बिल्कुल किलियर कर दिया आपने बहुत अच्छे से नहीं कहीं पर अगर लग रहा हो तो को जो पॉइंट्स नहीं आये हैं तो उनको दुबारा हम रिपेट कर सकते हैं और फिर इसके बाद की बात कह लेते हैं क्योंकि इसको अभी कई दिन हो गए तो दो-तिन दिन हमने टाइम की बज़े से प्रॉब्लम्स रहती है तो फिर अब पुदा स्काइल आर की बात करते हैं इसमें कुछ एक पॉइंट्स मिल लाए हूं यह किसी इक पास को पीडिया पढ़ी हो तो सेंड कर सकता है मुझे अधरवाइज हमें गोगल बाबा का सहरा लेना पड़ेगा क्योंकि भही हमारे गुरू है यास यह नो जी सर चाहतो फिर आप दो मिनट का वेट करिए बस अभी आया यूं गया यूं आया कर दो कर दो कर दो कर दो